Hello friends, welcome to my channel Dentacam. मैं हूं डॉक्टर रजनी और आज मैं आप सबको डिफरेंट टाइप के रिटेनर्स जो हम ऑर्थो ट्रीटमेंट मीन्स जो ब्रेसेस लगवाए हैं उनके ख़त्म हो जाने के बाद यूज़ करते हैं उनके बारे में आपको डिटेल में बताएंगे और आपको वो क्यों लगवाने चाहिए, उसकी क्या ज़रूरत होती है, उसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले रिटेनर्स क्या होते हैं? रिटेनर्स एक अप्लायंस होते हैं जो हम ऑर्थो ट्रीटमेंट ख़त्म हो जाने के बाद यूज़ करते हैं। अब हमें ऑर्थो रिटेनर्स की ज़रूरत क्यों होती है? जब ऑर्थो ट्रीटमेंट ख़त्म होता है तो जो हमारे दांत हैं वो पुरानी पोजीशन से एक नई पोजीशन में आते हैं और अभी जो दांत होते हैं वो लूज़ होते हैं, वो अपनी जगह पर फिक्स नहीं हुए होते और उनकी चांसेस होते हैं कि वो दोबारा अपनी ओरिजिनल जो पोजीशन है वहाँ पे चले जाएं। तो उन्हें अपनी पोजीशन पे, न्यू पोजीशन पे फिक्स करने के लिए हमें रिटेनर्स की ज़रूरत होती है। अब हमारे रिटेनर दो टाइप के होते हैं, फिक्स्ड एंड रिमूवेबल। जो फिक्स्ड होते हैं उसे हम बॉन्डेड लिंगुअल रिटेनर भी बोलते हैं। ये हमारे जो आगे वाले दांत होते हैं उनके अंदर वाली सरफेस पे हम एक वायर को फिक्स कर देते हैं, जिसकी वजह से आपके जो आगे वाले दांत हैं वो अपनी जगह से हिलते नहीं हैं और वो फिक्स हो जाते हैं। दूसरे टाइप के होते हैं रिमूवेबल रिटेनर, जिसे आप उतार भी सकते हैं और बाद में डाल सकते हैं। वो हमारे दो टाइप के हो सकते हैं, एक में वायर कंपोनेंट होता है और दूसरे होते हैं क्लियर रिटेनर्स। क्लियर रिटेनर्स जो होते हैं इनमें एक अलाइनर टाइप का मटेरियल यूज़ होता है। ये थोड़े से फ्लेक्सिबल होते हैं और जब हम इन्हें दांतों पे लगाते हैं तो ये विजिबल नहीं होते और पेशेंट को एस्थेटिकली काफ़ी अच्छे लगते हैं। दूसरी टाइप होती है विद वायर कंपोनेंट। इसमें हमारे होलिस रिटेनर्स आते हैं जो कि पेशेंट के एक पतली सी वायर विजिबल होती है। ये वाला ऑप्शन मोस्ट कॉमनली यूज़ किया जाता है। अगर आप चाहते हैं कि जो भी आपने ऑर्थो ट्रीटमेंट करवाया है उसका जो भी रिज़ल्ट आया है वो फिक्स्ड रहे, तो एटलीस्ट अपने रिटेनर्स को तीन से छः महीने तक पहन कर रखें, नहीं तो जो आपके दांत हैं वो हो सकता है वो पहले वाली कंडीशन में ही चले जाएं जैसे ट्रीटमेंट से पहले थे, या उससे भी वर्स कंडीशन में जा सकते हैं। इसीलिए अपने जो रिटेनर्स हैं अपने डेंटिस्ट को दिखाए बिना रिमूव मत कीजिए। आपको ये रिटेनर्स एक दिन में कम से कम बाईस घंटे पहन के रखने होते हैं। खाना खाते समय या ब्रश करते समय हम इसे उतार सकते हैं। If you like my video, do comment in comment section. Thank you.